एक ट्रेंड बनाते हैं उसे स्टड़ी करते हैं और देखते हैं कि यह शेयर का प्राइस कैसे बढ़ रहा है या कैसे गिर में नमस्ति पेचेक पो मैं हूं मनीज होजा और यह पेचेक प्रफिट इंडिया का पहला यूट्यूब चैनल जो बात करता है आपके साथ आपके इन्वेश्मेंस के बारे में इस चैनल पर मैं वीदियोच भेसक करता हैं पहली बार आइने Huge गर आप पहली बाद के घ्रुफ कीजे और फुकल को आज के इस वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे टेकनिकल ट्रेडिंग के बारे में आपको एक simple introduction देने की कोशिश करूँ तो अगर आपने कभी कोई business newspaper देखा हो या अगर आपने किसी कभी business news channel चलाया हो तो जो charts नजर आती हैं किसी भी शेर के price के साथ एक chart नजर आती है जिसमें lines open नीचे निकलती है या green arrow, red arrow जब नजर आते हैं आपको screen पे यह सारी की सारी च में थोड़े और detail में बात करेंगे technical analysis वैसे है एक study chart और trend के बारे में technical traders क्या करते हैं किसी भी शेर का price, volume एक over a period of time एक trend बनाते हैं उसे study करते हैं और देखते हैं कि यह share का price कैसे बढ़ रहा है या कैसे गिर रहा है तो इस chart के trend को देखते हुए एक margin of error रखते हुए और technical knowledge क ध्यान में रखते हुए जो trader है वो एक pattern बनाता है prediction मतलब अनुमान लगाता है आने वाले दिनों क्या आने वाले थोड़े समय में इस share का भाव कैसे उपर या नीचे गिरेगा उस हिसाब से वह trade की position लेता है trade की position लेना मतलब अगर आपने shares खरीदे हैं तो इस shares को आगे जा परीद के उस trade को square off करना होगा तो traders basically यह जितने भी share market में जो उतार चड़ा होते रहते हैं उसका फाइदा उठाते हुए शेर मजार का जो चार्ट से उसको पढ़कर उसको समझ कर जो अनुमान लगा के जो trade करते हैं उससे पैसा कमाने वाले लोगों को traders कहते हैं और वो technical analysis क भी मदद लेते हैं technical analysis का फाइदा सबसे बड़ा यह है कि अगर आप technical charts को धंग से पढ़ना सीख जाएं तो आप उसको बहुत चोटे time period के लिए भी पढ़ सकते हैं जैसे थोड़े से मिंटों के लिए आने वाले सिफ आदे घंटे के लिए एक घंटे के लिए आप इतनी च 20 पैसे का फरक जब लाग शैस के साथ multiply होता है तो आपका फाइदा हुआ 20,000 रुपाय का यह सोचने के लिए तो बहुत ही भेकरी इंसा trade लगता है लेकिन इसके अलावा इसका एक दूसरा पहलू देखने की कोशिश कीजिए अगर आपका calculation गलत हो जाए या आपका जो पूल मंत्र यह है कि हम working professionals को investments के बारे में या investments के द्वारा पैसे कमाने के बारे में सिखाए हम चाहते हैं कि हमारे viewers हमारे subscribers पेचेक से profit के mentality की तरफ जाए आप अपना पेचेक इस तरह से use करें ताकि आप उसमें से investments कर सकें आप अपनी budgeting कर सकें आप अपने पैसों को बढ़ जाए कैसा कॉर्पस बन जाए जो आपको आपके पूरे retirement funds में काम आ सके उसके अलावा अगर आप जितने भी अपने future के expenses हैं या जितने भी आपकी responsibilities है उसे भी financially पूरी तरह से पूरा कर सके टेकनिकल ट्रेडर किसी भी तरह से गलत नहीं है मैं खुद काफी family friends और दोस्तों को जानता हूं जिनका पूरा घर टेकनिकल ट्रेडिंग के हिसाब से ही काम करता है लेकिन ट्रेडर बनने के लिए आपको एक specific skillset होना जरू पूरी है आपको stressful environments में काम करना आना जरूरी है और अगर आप एक working professional हो जो 9 to 5 office में रहते हैं जिनके पास इसा time का advantage नहीं है तो मैं यह नहीं चाहता कि आप टेकनिकल ट्रेडिंग के सिर्फ फायदों को देखकर अपने पैसों को रिस्क में डाल दें और जिसके वज़े से आपको नुकसान हो 9 out of 10 पीपल जो आपने सुना होगा जिन्होंने शेर बजार में दोखा खाया है उनका 99 परसेंट रीजन टेकनिकल ट्रेडिंग ही होगा और यह मैं नहीं चाहता कि हमारे दर्शकों के साथ हो इसलिए मैं टेकनिकल ट्रेडिंग से बहुत दूर रहता हू अगर आप पर्टिकलर्ली टेकनिकल ट्रेडिंग के बारे में या शेर बजार के टिप्स के बारे में इंफरमिशन चाहते हैं तो आपको पेचिक टू प्रॉफिट चैनल पर यह इंफरमिशन कभी नहीं मिलेगी उसके अलावा मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अ और अगर आपका टॉपिक बहुत बड़ा हो तो उसके लिए ऐसा ही कोई वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा मैं यह कते ही नहीं कहा रहा कि टेक्निकल अनालेसिस किसी भी तरह से गलत है या मैं यह बिल्कुल नहीं कहना चाता कि पेचेक टू प्रॉफिट किसी भी तरह से आगे जागे टेक्निकल अनालेसिस के साथ नहीं जुड़ेगा अगर मैं कभी भी किसी भी तरह से टेनिकल इनलिस का कोई भी काम करूंगा पेचेक-to-profit में तो मेरा星 जर्टी प्रोसीज़र होगा और मेरा च्रेनिटी प्रोसीज़र होगा वो बहुत ही जाता स्ट्रेंजेट होगा और मेरे जो participants होंगे उनको सारे की सारी risk मैं पहले ही अच्छे से बता कर एक understanding आने के बाद ही उनको उसके बारे में और training दूँगा तो बस आज के लिए इतना ही पेचेक प्रोज मैं आशा करूँगा कि आपको आज का वीडियो पसंद आया हो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अपने सारे सोचल मीडिया चैनल्स पर शेयर करना ना भूलिएगा तो बस अब पकात होगी आने वाले अगले वीडियो में तक तक के लिए मुस्कराते रहिए अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और फुश्ट रहिए कचेंग